हेलो दोस्तों, आप सबका स्वागत है आपके अपने YouTube channel FiLmY ReAcTiON में। तो कैसे आप सब, उम्मीद आप लोग अच्छे होंगे। मैं बिल्कुल अच्छा हूं आप लोगों की दुआ से। तो दोस्तों आज जिस video का मैं reaction लेके आई हूं वो है Pawan Singh के बारे में video. Karakat पहुंचे Pawan Singh के भाई, बताया क्या है अफवाह, कैसे लड़ेंगे चुनाव Karakat Loksabha. तो जी उनके भाई का interview होने वाला है कि वो बताएंगे कि कैसे अब आगे Pawan Singh कहाँ कैसे चुनाव लड़ेंगे। तो हम जल्दी जल्दी ये interview देखते हैं, इसके बाद इसके बारे में बात करेंगे। उससे पहले चैनल को subscribe करें, video को like जरूर कर लें।
Karakat Loksabha क्षेत्र में हम भाई ऋतिक सिंह पार्टी से आएंगे या निर्दलीय आएंगे?
जो कोई भी अफवाह ये उड़ा रहा है कि वो किसी राजनीतिक दल से या किसी राजनीतिक दल के संपर्क में है, ये पूरा अफवाह है, इसमें कहीं कोई सच्चाई नहीं है।
Karakat Loksabha क्षेत्र चुनने का मुख्य वजह क्या है? क्योंकि आरा उनका गृह बताया जाता है या फिर बक्सर बगल में है, आसनसोल से टिकट मिला भारतीय जनता पार्टी से, तो ये सब कुछ छोड़ के इस क्षेत्र में आने का वजह। अच्छा, आप करीबी हैं Pawan Singh के, तो आसनसोल सीट छोड़ने का मुख्य वजह, जीतने के बाद किस पार्टी की ओर जा सकते हैं? जाति समीकरण देख के तो Pawan Singh यहाँ नहीं आए।
हम लोग भाई क्षेत्र में भी उतर चुके हैं, सबका प्यार।
Karakat Loksabha क्षेत्र में हम हैं और यहाँ से Pawan Singh ने अपनी दावेदारी जो है पेश कर दी है, चुनाव लड़ने का ऐलान कर दिया है। Pawan Singh के भाई ऋतिक सिंह है, उनके करीबी जो है लोग आए हुए हैं और साथ में यहाँ के स्थानीय लोग हैं। इनसे हम समझने का प्रयास करेंगे कि Pawan Singh ने जब यहाँ से ऐलान किया है चुनाव लड़ने का, तो किस दल से लड़ेंगे या फिर निर्दलीय लड़ेंगे और स्थानीय मुद्दा क्या कुछ है उसको भी समझेंगे। पहले ऋतिक जी हैं, आ, किस पार्टी से आएंगे या निर्दलीय आएंगे Pawan Singh?
सबसे पहले तो Karakat की जनता को मेरा नमस्कार। आ, हमारे संतोष भैया बताएंगे, सारा मुद्दा को अच्छे से क्लियर करेंगे, उनसे पूछिए, उसके बाद हम बताएंगे।
अच्छा, तो आ, आप बताइए कि क्या कुछ चल रहा है जेहन में और Pawan Singh यहाँ से निर्दलीय चुनाव लड़ेंगे या फिर किसी पार्टी से बात चल रही है?
देखिए, पहली चीज़ तो स्पष्ट कर दें आपके चैनल के माध्यम से कि पवन जी निर्दलीय ही चुनाव लड़ेंगे, निर्दलीय ही प्रत्याशी के रूप में Karakat आए हैं वो।
निर्दलीय।
जो कोई भी अफवाह ये उड़ा रहा है कि वो किसी राजनीतिक दल से या किसी राजनीतिक दल के संपर्क में है, ये पूरा अफवाह है, इसमें कहीं कोई सच्चाई नहीं है। पूर्ण रूप से उनका मन था, वो चाहते थे कि मैं अगर चुनाव लड़ूंगा भी, इसके पहले के जो घटनाक्रम हुए किसी से छुपा नहीं है, पूरा देश ने देखा है, पूरी दुनिया ने देखा है। उसके बाद उन्होंने तय किया कि पार्टियां संपर्क साधी, चाहे जो भी राष्ट्रीय पार्टी रही हो, चाहे क्षेत्रीय दल रहे हो, सबने संपर्क साधने की कोशिश किया। उनका जवाब था कि नहीं, मैं लड़ूंगा, अपने घर पे लड़ूंगा, अपने घर पे लड़ूंगा तो मुझे किसी जाति मत मजहब धर्म से ऊपर उठ करके सारे लोगों के लिए मैं निर्दल के रूप में प्रत्याशी के तौर पर आऊँगा काम करने।
क्या कारण रहा है कि Karakat Loksabha क्षेत्र को चुना गया है ये जानेंगे, लेकिन पहले स्थानीय हैं आप और यहाँ का मुद्दा समझते होंगे, यहाँ के लोगों को के, के अंदर क्या कुछ चल रहा होता है वो जान रहे हैं, क्या माहौल है यहाँ पहले ये बताइए।
सबसे पहले मैं Karakat की जनता को अपनी तरफ से, मैं कक्कू खान हूँ डेयरी से, Karakat की जनता को नमस्कार करता हूँ। पवन जी का संबंध हम लोग से तीस साल पुराना रहा है। Pawan Singh जब शुरुआत दौर में थे तो हमारे यहाँ नगर परिषद में कार्यक्रम हुआ करता था। हमारे बड़े भाई बिट्टू सिंह जी के अगुवाई में हम लोग उनके कार्यक्रम कराते रहे हैं और पर Pawan Singh परिचय के मोहताज नहीं है। आज जितने भी नौजवान हैं Pawan Singh के साथ हैं और Pawan Singh को भरपूर समर्थन मिलेगा और हम लोग यहाँ से जिता के Pawan Singh को यहाँ से दिल्ली भेजेंगे।
यहाँ का जो, यहाँ का जो स्थानीय मुद्दा है उसके बारे में क्या कहिएगा? अभी तक लोगों के जहन में क्या चल रहा था, या जब तक Pawan Singh ऐलान नहीं किए थे तब यहाँ पे कौन भारी था, एनडीए या महागठबंधन?
Pawan Singh जी हम लोग के बीच के हैं। आज से पहले जो भी यहाँ पे एमपी हुआ करते थे सब लोग पैराशूट वाले उम्मीदवार थे।
अच्छा।
महाबली सिंह भी यहाँ के नहीं थे और उपेंद्र जी जो आज लड़ रहे हैं वो भी नहीं है।
हम्म। हम्म, हम्म।
Pawan Singh हम लोग के शाहबाद क्षेत्र के हैं, हमारे भाई हैं और आगे भी बनेंगे। और जो हम लोग को प्यार देगा, जो हम लोग से सटेगा, जो जुड़ेगा, उसको हम लोग यहाँ से जिता के भेजेंगे।
Pawan Singh को मौका मिलेगा इस बार?
बिल्कुल मिलेगा, बिल्कुल मिलेगा।
अच्छा, Karakat Loksabha क्षेत्र चुनने का मुख्य वजह क्या है? क्योंकि आरा उनका गृह बताया जाता है या फिर बक्सर बगल में है, आसनसोल से टिकट मिला भारतीय जनता पार्टी से, तो ये सब कुछ छोड़ के इस क्षेत्र में आने का वजह?
अच्छा देखिए, हम चर्चा सिर्फ इसलिए कर रहे हैं कि Pawan Singh यहाँ से चुनाव लड़ रहे हैं। शायद Pawan Singh का नाम इतना बड़ा है कि ये Karakat चर्चा का विषय बना हुआ और सारे लोगों की नजर इस समय Karakat पे है।
हाँ, हाँ। बिल्कुल, नो डाउट, जब से उन्होंने ऐलान किया है तब से हॉट सीट बन गया ये।
देखिए जी, और दूसरी चीज मैं बता दूं, Karakat Loksabha और आरा लोकसभा दोनों में कोई बहुत ज़्यादा दूरी नहीं है।
हाँ, दूरी नहीं है।
शाहाबाद के बेटा है, घर परिवार में चुनाव लड़ने आए हैं।
हम्म। हम्म।
इसमें किसी को कोई संदेह नहीं होना चाहिए कि इसके पीछे कोई राजनीतिक षड्यंत्र है। किसी को संदेह मन में यह नहीं होना चाहिए कि किसी किस कारण से यहाँ आ रहे हैं। कारण सिर्फ यह कि Karakat में कि दो हज़ार आठ में, दो हज़ार आठ में परिसीमन हुआ, नौ में चुनाव हुआ, चौदह में चुनाव हुआ और उन्नीस में, उन्नीस में चुनाव हुआ। ये चौथा चुनाव है।
हम्म, हम्म, हम्म। चौथा चुनाव है।
यहाँ की जनता स्वयं जानती है कि वह लोग जिनको यहाँ, यहाँ, यहाँ से जिता करके भेजने का काम किया गया था, वह लोग पाँच साल नहीं पंद्रह साल सिर्फ अपनी कुर्सी बचाए। कभी राजद में चले गए, कभी भाजपा में चले गए, कभी नीतीश जी की पार्टी में चले गए। ये पंद्रह साल ये लोग सिर्फ अपनी कुर्सी बचाते रहे कि किस दल में, हाँ, किस दल में जाकर के हमारी कुर्सी सुरक्षित। उनको यहाँ के विकास से, यहाँ के नौजवानों से, यहाँ के रोजगार से, ये जो फैक्ट्री पड़ी है डल में, किसी से उनका कोई सरोकार, वो कभी सोचे ही नहीं, नहीं कहीं कभी सदन में आवाज उन्होंने उठाया। जो हक मिलना चाहिए था Karakat को वो नहीं मिल पाया। लेकिन मैं आरा की अगर बात करूं, जहां से पवन जी का जो घर है, जो लोग जानते हैं, कहीं ना कहीं वो मूलभूत सुविधाएं जो होती हैं वो आरा में उपलब्ध हैं। चाहे हम अच्छे हॉस्पिटल की बात कर लें, वहाँ के रेलवे स्टेशन जा करके देखिए, ब्रिज का जाल चारों तरफ से बना हुआ, तो वहाँ नाइन्टी एट्टी परसेंट काम हो चुका है। जहाँ काम हो चुका हो और इतना बड़ा नाम हो, Pawan Singh जैसा बड़ा नाम हो, वह व्यक्ति वहां से चुनाव लड़ते भी तो वहां के विकास के लिए और क्या एक्स्ट्रा कर देते कि वो दिखाते।
बिल्कुल, बिल्कुल, बिल्कुल।
उन्होंने ये सोचा कि Karakat अगर जाऊंगा, पंद्रह साल से Karakat उपेक्षित रहा है, पैरासूट वाले लोग आए और लड़े और चुनाव जीत करके यहाँ से चले गए, मंत्री बने, उसके बाद यहाँ की रोड की स्थिति, एक खूब बढ़िया बड़ा अस्पताल नहीं दे पाए, खूब बढ़िया बड़ा कोई IT college नहीं दे पाए, इतनी बड़ी फैक्ट्री बनी है, शायद वह चालू हो जाती तो यहाँ के लोगों को रोजगार मिल जाता, नौजवानों के लिए कुछ किया नहीं, एक बड़ा स्टेडियम दे दिए होते, केंद्र में मंत्री थे।
बिल्कुल।
ये अदला बदली की राजनीति की है ये लोग। जिस व्यक्ति का चरित्र अस्थायी न हो, जिस व्यक्ति का राजनीति में अस्थायी कोई राजनीतिक दल न हो, वह जिंदगी में कभी आपका हमारा भला नहीं कर सकता। यह दोनों लोग अवसरवादी थे, जब जब इनको अवसर दिया यहाँ की जनता ने यहाँ की जनता को छलने का काम किया। दूसरी चीज, एक मुद्दा बनाया जाता है, फलाने बिरादरी के हैं, वो भी कुशवाहा है, ये भी यादव है। हमारे साथ इससे बड़ा उदाहरण कोई हो सकता है? जाति मत मजहब से ऊपर उठ करके पूरी दुनिया में सारे समाज के लोगों ने, पूरे भारतवर्ष में, केवल बिहार ही प्रदेश के लोग नहीं, चाहे उत्तर प्रदेश हो, बिहार हो, झारखंड हो, बंगाल हो, कहीं भी हो, सारे जगह लोगों ने Pawan Singh को प्यार देकर के आज बत्तीस साल से इस इंडस्ट्री में खड़ा है। कौन नहीं चाहता कि Pawan Singh उखाड़ करके फेंक दिया? इनके ऊपर उनका और ये पब्लिक का आशीर्वाद होगा, उसको कोई भगा पाएगा? बत्तीस साल से पवन जी आज यहीं है। पूरी दुनिया में जब सर्च करिएगा गूगल पे तो पूरी दुनिया का इकलौता सिंगर है जो टॉप थ्री में आज बरसों से बना हुआ है।
अच्छा, आप करीबी रह, हैं Pawan Singh के, तो आसनसोल सीट छोड़ने का मुख्य वजह?
देखिए, आसनसोल सीट छोड़ने का वजह उनका व्यक्तिगत निजी कारण रहा है। आ, मैं नहीं चाहूँगा और उनका कुछ निजी और ऐसा कुछ मामला था।
पर्सनल बिल्कुल
मैं
पा, पार्टी ने वापस लिया टिकट या इन्होंने छोड़ दिया?
देखिए, अगर अगर पार्टी ने लिया, अगर मैं यह बोलूं तो वो, वो अपने ट्विटर हैंडल से, सोशल मीडिया से स्वयं उन्होंने भी ड्रा किया था। उसके पीछे क्या कारण था क्या नहीं था, पवन जी के अंदर कुछ चीज़ें हैं जो नहीं चाहते हैं और हर व्यक्ति चाहता है कि मैं अपने घर परिवार में रहूं, वहां का सम्मान मुझे मिले।
वो नहीं बता सकते।
जीतने के बाद किस पार्टी की ओर जा सकते हैं?
Karakat की जनता चुनाव जिताएगी Pawan Singh को और Karakat की जनता ही तय करेगी कि Pawan Singh को किस राजनीतिक दल में जाना है या पांच साल निर्दल रह करके यहाँ के लोगों की सेवा करना है।
अच्छा, कहने वाले लोग ये कह रहे हैं कि Pawan Singh बहुत ही सूझबूझ के साथ जातीय समीकरण देख के, चूंकि राजपूत समाज का वोट ढाई लाख है, बाकी जो है भूमिहार और ब्राह्मण का मिला के सवा लाख डेढ़ लाख के आसपास वोट है, तो कहीं जाति समीकरण देख के तो Pawan Singh यहाँ नहीं आए हैं?
देखिए, एक चीज हमको बताइए, Pawan Singh ना परिचय के मोहताज हैं, ना Pawan Singh के विचार को ऐसा कोई व्यक्ति है जो नहीं जानता है। क्या आपको लगता है कि Pawan Singh जातीय समीकरण साधने के लिए राजनीति में आए हैं?
नहीं नहीं नहीं।
Pawan Singh के अंदर जहन में था ही नहीं। Pawan Singh का मतलब ये था कि मैं जाऊं और पांच साल ऐसा सेवा करूं कि पूरे भारतवर्ष में Karakat की चर्चा अगर Pawan Singh के नाम से हो रही है तो वहां के लोग, वहां के, वहां की जनता, वहां के नौजवान यह कहें कि बड़ा चेहरा आया, Karakat को जिसने नाम और सम्मान दिया, उसने Karakat के लिए कुछ ऐसा काम किया जो बरसों बरसों तक हमारे आने वाली पीढ़ी याद करे।
बिल्कुल।
यह सोचो।
और कक्कू खान जी हैं, यहाँ पे जो लोग हैं वो क्या लगता है कि सारे जाति धर्म वगैरह सब भूल के Pawan Singh पे जो है अपना विश्वास जताएंगे?
बिल्कुल, हम लोग को मान और सम्मान चाहिए। हमारे बीच में जो नेता आएगा, हमारे भाइयों को जो पहचानेगा, हमारे नौजवानों को पहचानेगा, बेरोजगारी की बात करेगा, यहाँ के विकास की बात करेगा, यहाँ की जनता उसके साथ है। आज हमारा डेहरी विधानसभा, Karakat लोकसभा काफ़ी बेहाल है। कल कारखाना बंद है, रेलवे का ब्रिज देखे होंगे कुछ ही दिन पहले बना, ध्वस्त है। किसी भी राजनेता का, किसी भी यहाँ के क्षेत्रीय एमपी का, विधायक का उस पर ध्यान नहीं है। आने वाले दिन में पवन भाई के साथ हम लोग यहाँ पे काम करेंगे, यहाँ पे जिता के इनको दिल्ली भेजेंगे।
Pawan Singh सब कुछ ठीक कर सकते हैं यहाँ जो भी बिगड़ा हुआ है?
बिल्कुल करेंगे।
प्रयास तो हर कोई करता है और Pawan Singh का जितना बड़ा नाम है और Pawan Singh जिस फील्ड में हैं और जिस ऊंचाई को पाए हैं इन लोगों के बदौलत, नौजवानों की बदौलत, पब्लिकों की बदौलत, तो उस सोर्सेज से वो चाहेंगे कि Karakat का समुचित विकास हो। एक घोषणा पत्र जारी होगी,
जी जल्दी जल्दी आएंगे
घोषणा पत्र जारी होगी,
पार्टियां पार्टियां अपनी घोषणा पत्र जारी करती है। पवन जी निर्दल चुनाव लड़ेंगे तो पवन जी का प्रश्न एक घोषणा पत्र Karakat Loksabha में मूलभूत कौन कौन सी समस्या, उस समस्या में वो इंगित रहेगा।
दस समस्याओं को हम पॉइंट आउट
और
पॉइंट आउट करिएगा आप लोग।
जी पॉइंट आउट करेंगे।
अच्छा, क्या लगता है Karakat लोक, लोकसभा क्षेत्र जो है वो Bhojpuri को लेके भी बहुत महत्वपूर्ण है, क्योंकि यहाँ फिल्म की शूटिंग हो सकती है, यहाँ एक से एक लोकेशन है,
मैंने ये ये चीज यही कहा है मैंने आपके कि पंद्रह साल में कुछ तो ऐसा कर दिए होते कि यहाँ के जो नौजवान हैं वो किसी भी फील्ड में जाकर के अपना कुछ काम करके कमा करके रोजगार सृजित कर सकते।
कुछ काम कर सके रोजगार
देखिए हमारी प्राथमिकता है Pawan Singh, मैं ये बोल रहा हूँ, कुछ लोग बोल रहे हैं कि पवन जी आएंगे, बहुत बड़ा नाम है, फिल्म में ये गाना गाते हैं, हीरो है, आएंगे मुंबई चले जाएंगे। पहली चीज़ तो एक चीज़ उनको मैं स्पष्ट करना चाहूँगा कि पवन जी को आप जिताएंगे तो पाँच साल वो यही काम करेंगे, यही शूटिंग करेंगे और प्रयास रहेगा उनका कि मिनी मिनी Karakat को मिनी Bhojpuri का एक स्टूडियो बना करके दिया जाए जहां लोग काम करें।
क्योंकि यहाँ लोकेशन भी है।
बिल्कुल लोकेशन मैं Karakat के पास संसाधन की कमी थोड़ी ना है। हमारे जो जनप्रतिनिधि हुए, मैं पहले भी का फिर कह रहा हूं, वो कुर्सी का खेल खेलते रहे, यहाँ के संसाधन को यूटिलाइज करने का उनके दिमाग में कुछ था ही नहीं ना, उनके पास कोई रोड मैप नहीं है। देखिए मैं जो लोग जानते हैं, जिनको पता है कि देखिए Pawan Singh अपने जीवन में बहुत उतार चढ़ाव देखे हैं, बत्तीस साल का उनका गायकी का सफर रहा है, लेकिन Pawan Singh जो बोलते हैं वो करते हैं, और Pawan Singh बोलते हैं तो यहाँ से बोलते हैं, और दिल से उनकी आवाज जो निकलेगी वो वही करेंगे।
यानी ये लोकसभा क्षेत्र चुनने के पीछे का कारण एक Bhojpuri का भी यहाँ पे डेवलपमेंट दिख रहा है,
बिल्कुल बिल्कुल हम चाहते हैं, हम यूपी में शूट करते हैं पवन जी जाकर के, कहीं ना कहीं अगर वहाँ की सरकार उस तरह की व्यवस्था बनाई है तो शूट करते हैं, वहाँ के लोगों को काम मिलता है, रोजगार मिलता है। यहाँ भी प्रोडक्शन हाउस डेवलप होगा, यहाँ के टेक्नीशियन डेवलप होंगे, यहाँ लाइट बिजली लोकेशन तमाम कामें होंगी।
तमाम चीजें हो सकती है,
और Pawan Singh जैसा बड़ा नाम अगर शूट करेगा यहाँ, Pawan Singh जैसा बड़ा नाम जब शूटिंग करेगा यहाँ, तो और भी लोग यहाँ आकर के शूटिंग करेंगे।
तो डेवलपमेंट
और क्यों नहीं आते हैं? हमने कभी माहौल ऐसा बनाया ही नहीं।
माहौल बना नहीं।
माहौल बनाए होते, सुरक्षा प्रदान किए होते, शूटिंग में कोई झगड़ा बवाल नहीं होता, लोगों को काम करने दिया जाता। वह माहौल तो आपने बनाया नहीं। वह माहौल बनेगा, Pawan Singh को चुनाव भेजेगी Karakat की जनता। मैं मैं हमारे पास विजन है, हमारे पास सोच है, हमारे पास सिस्टम है कि हम कैसे Karakat की जनता को अगर अवसर दिया तो पांच साल में हम बताएंगे कि काम कैसे होता है। वो उसका पूरा रोड मैप है Pawan Singh और पवन जी की टीम के पास।
बिल्कुल। अब भाई साहब हैं और इनसे एक सवाल, Pawan Singh यहाँ फील्ड में कब उतरने वाले हैं?
सारा सवाल तो भैया बता ही दिए, जवाब तो हम क्या दें।
नहीं, आप बताइए, आप <laughs> आपसे चर्चा हुई होगी, आप छोटे भाई हैं।
<clears throat> आजकल में भैया आप अपने सोशल साइट के माध्यम से कर देंगे ऐलान कि आप कब कब क्षेत्र में आ रहे हैं। आज कक्कू भैया के निर्देशानुसार हम लोग भाई क्षेत्र में भी उतर चुके हैं। सबका प्यार समर्थन आशीर्वाद मिल रहा है और पूरा भरोसा है कि ऐसे ही यहाँ का जनता का आशीर्वाद मिलके और भैया दिल्ली संसद भवन पहुँचेंगे।
और।
तो जी बहुत अच्छे इंटरव्यू था, इन्होंने सारी बात का खुलासा कर दिया कि ये निर्दलीय लड़ेंगे, किसी पार्टी की तरफ से नहीं ये केस केस कर चुनाव लड़ेंगे। दूसरी बात कि जहाँ पे ये रह रहे थे आरा, आरा में इन्होंने बहुत काम करा, वहाँ पे डेवलपमेंट हो रखी है। Karakat में भी ये चाहते हैं कि रोजगार हो, काम मिले, बेरोजगारी हटे, वहाँ से स्टूडियो खुलवाएंगे। तो बहुत सारी चीज़ें हैं जो ये करना चाहते हैं और जो पवन भैया बोलते हैं वो सबको करके दिखाते हैं और ये चाह ये दिखा भी देंगे। ये अगर Karakat का साथ रहा तो ये जीतेंगे भी और फिर Karakat ही फैसला लेगी कि इनको निर्दलीय ही रहना है पाँच साल या किसी और फील्ड में, मतलब किसी और भी पार्टी में मर्ज हो जाना है, तो वो भी Karakat पे ही इन्होंने फैसला छोड़ा है। तो बहुत अच्छी बात है कि Pawan Singh बहुत अच्छा सोच रहे हैं Karakat के बारे में और डेवलपमेंट लेके आएंगे, तो हम तो ऑल द बेस्ट ही बोल सकते हैं और भगवान करे वो जीत जाए और जो ये कह रहे हैं वो करके दिखाएं। तो मुझे ये video अच्छी लगी, आप लोग कैसे लगे प्लीज़ मुझे कमेंट करके जरूर बताएं। इसी के साथ मैं इस video को यहीं पे करती हूँ खत्म। मिलते हैं नेक्स्ट video में, तब तक के लिए अपना ख्याल रखें और मैं कोशिश करूँगी पवन भैया की चुनाव की videos ऐसे लेके आती रहूँ। अगर आप लोगों को मिले तो प्लीज़ मुझे कमेंट करके बता देना ताकि मैं उसका भी reaction लेके आ जाऊँ। Tata bye bye.